कि इसमें टोटल वैकेंसीज क्या है, ऑनलाइन कब से होगा, एग्जाम डेट क्या क्या होंगे, मेंस पेपर कब होगा, प्रीलिम्स में क्या पूछे जाते हैं, मेंस में क्या पूछे जाते हैं, उसका क्या फॉर्मेट है, क्या स्ट्रक्चर, सारी चीज़ के बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे टोटल वैकेंसीज़ की। तो देखिए टोटल वैकेंसीज़ की बात करें तो अप्रॉक्स यहाँ पे कह सकते हैं, एक्सपेक्ट कर सकते हैं पंद्रह हज़ार के आसपास वैकेंसीज आ सकता है। अगर बात करें पिछले साल का तो पिछले साल की वैकेंसीज लगभग बारह हज़ार के करीब रहा था। तो इस बार थोड़े से जो है यहाँ पे वैकेंसीज थोड़े ज़्यादा देखने को बन सकते हैं, ठीक है, लगभग पंद्रह हज़ार के आसपास में, कहीं ना कहीं जितना पिछले साल था उसी के आसपास में या उससे थोड़े से अधिक के वैकेंसी देखने को बन सकता है। अब रहा ऑनलाइन कब से स्टार्ट होगा, तो देखिए सात सितंबर, सेवन सितंबर के बाद या सात सितंबर से या सात सितंबर के बाद, ठीक है, आफ्टर सेवन सितंबर के बाद इसकी जो है यहाँ पे आफ्टर सेवन सितंबर के बाद इसकी जो है नोटिफिकेशन रिलीज देखने को बन सकता है। आप सभी कैंडिडेट इस फॉर्म को फिल कर पाएंगे जो एलिजिबल हैं एज और उनके जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन को फुलफिल पूरा करते हैं तो, ठीक है। अब रहा बात एग्जाम डेट। एग्जाम डेट जो है प्रीलिम्स का, प्रीलिम्स की बात हो रहा है। एग्जाम डेट कौन कौन से तारीख में है, बारह, तेरह, उन्नीस और बारह, तेरह, उन्नीस, तीन डेट में इसका पेपर होने वाला है दिसंबर 2020 में, ठीक है। वही बात करते हैं मेंस पेपर कब होगा, तो चौबीस जनवरी 2021 को, मीन्स 2021 में इसका पेपर होगा जनवरी में चौबीस तारीख को। और फाइनल रिजल्ट की अगर हम बात करते हैं तो एक अप्रैल 2021 को इसका फाइनल रिजल्ट डिक्लेयर होगा, ठीक है। अब आते हैं जब इन सारे चीज़ के बारे में आपको पता चलेगा कि बेटा टोटल वैकेंसीज हमें पता चल गया, ऑनलाइन कब से है, एग्जाम डेट कब है, मेंस पेपर कब है, फाइनल रिजल्ट कब तक डिक्लेयर होता है, इन सारी चीज़ के बाद सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होता है एज, ठीक है। आपकी एज कितनी होनी चाहिए, आपकी एज होनी चाहिए बीस से अट्ठाईस साल, ठीक है, मिनिमम बीस और मैक्सिमम अट्ठाईस साल होने चाहिए। बाकी जो है कि एज जो रिलैक्सेशन की अगर हम बात करते हैं एज पर जो गवर्नमेंट रूल्स है उनके अनुसार जो आपका तीन साल या फिर यहाँ पे जो पाँच साल का जो छूट मिलता है, जैसे ओबीसी का आपको तीन साल का छूट मिलता है, एससी एसटी के लिए पाँच साल का छूट मिलता है, वो एज पर गवर्नमेंट रूल के हिसाब से मिलेंगे। हालांकि अगर हम बात करते हैं अगर मिनिमम का, तो मिनिमम ट्वेंटी ईयर्स है, मैक्सिमम अट्ठाईस साल होने चाहिए। अच्छा, मिनिमम बीस और मैक्सिमम अट्ठाईस साल होने चाहिए, तो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए? एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की अगर हम बात करते हैं तो इसमें कहा गया है कि जो candidate must possess the minimum qualification of graduation in any discipline, means कि ग्रेजुएशन होना चाहिए कोई भी डिसिप्लिन से हो, चाहे आर्ट्स हो, कॉमर्स हो, साइंस हो या उसके इक्विवेलेंट जो भी हो, ठीक है, फ्रॉम अ रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी और any equivalent qualification recognise as such by the central government, ठीक है। एक इंपॉर्टेंट चीज़ और इसमें नोट कीजिए, the candidate should have passed in English as one of the subject SSC, HSC या इंटरमीडिएट या ग्रेजुएशन लेवल पे। तो इन सारे फॉर्मेट के में कहा गया है कि इंग्लिश जो होगा एक सब्जेक्ट होना चाहिए उनको, चाहे वो मैट्रिक लेवल पे, इंटर लेवल पे या ग्रेजुएशन लेवल में, उन्हें उनको किसी भी पूरे सब्जेक्ट में एक सब्जेक्ट ऐसा होना चाहिए जो इंग्लिश होना चाहिए, ठीक। चलिए अब बात किया कि इंपॉर्टेंट क्या है, यहाँ से इंपॉर्टेंट चीज़ होता है कि भाई the recruitment process of IBPS clerk occurs in two phases. दो फेज में इसका पेपर होता है, एक तो प्रीलिम्स होता है, दूसरा मेंस होता है। इंटरव्यू की बात करें तो यहाँ पे इंटरव्यू नहीं है, ठीक है। टोटल वेटेज पे होता है, टोटल आपके फाइनल मेरिट लिस्ट के आधार पे बनता है आपका फाइनल रिजल्ट। तो आइए अब सबसे पहले हम बात करेंगे प्रीलिम्स के बारे में बात करेंगे, ठीक है। प्रीलिम्स एग्जाम में आखिर क्या-क्या पूछा जाता है और इसके जो स्ट्रक्चर क्या है कि इसमें जो मिनिमम जो कट ऑफ कितने लाने होते हैं, मीन्स कि मिनिमम जो आपका कट ऑफ क्या हो सकता है उसके बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले हम देखेंगे यहाँ पे तीन सब्जेक्ट पूछा जाता है, English language, numerical ability, reasoning ability, ठीक है। नंबर ऑफ क्वेश्चन की बात करें, तीस क्वेश्चन इंग्लिश से, पैंतीस क्वेश्चन न्यूमेरिकल एबिलिटी से, रीजनिंग एबिलिटी से पैंतीस, कुल मिलाकर सौ क्वेश्चन होते हैं, सौ मार्क्स के लिए होते हैं। मैक्सिमम मार्क्स भी होते हैं तीस, पैंतीस, पैंतीस के एवरेज में। एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि ट्वेंटी मिनट्स हर सेक्शन के लिए मिलेगा, ठीक है। मीन्स कि ट्वेंटी मिनट्स जैसे ही होते हैं ये सेक्शन आप ऑटो यहाँ पे ऑटोमेटिक क्लोज हो जाएगा, सेकंड सेशन शुरू हो जाएगा, ये भी बीस मिनट तक चलेगा, फिर से थर्ड सेशन शुरू होगा, ट्वेंटी मिनट चलेगा। मीन्स कुल मिलाकर एक घंटा, ठीक है, एक घंटा यहाँ पे समय मिलेंगे, composite time of one hours, ठीक है, जिसमें कि बीस बीस मिनट का यहाँ पे आपको समय दिया जाएगा, क्लियर। चलिए अब इसके बाद इंपॉर्टेंट क्या बनता है, इंपॉर्टेंट ये है कि details of preliminary exam examination को हर लोग जानना चाहते हैं, भाई प्रीलिम्स का पेपर मैंने दिया तो भाई उसमें कितना कम लाना होता है, कितना मिनिमम कट ऑफ जाना चाहिए। तीन सेक्शन की बात करते हैं, इंग्लिश, न्यूमेरिकल एबिलिटी, रीजनिंग में। तो देखिए जैसे कि मैक्सिमम उसको तीस का होता है, तीस का होता है और पैंतीस का होता है, ठीक है। इंग्लिश तीस, सॉरी यहाँ पे एक चीज़ छूट गया, पैंतीस था, ठीक है ना, यहाँ पे आप पैंतीस कर लेंगे, तीस हो गया, यहाँ पे पैंतीस कर लेंगे, ठीक है, मीन्स तीस, पैंतीस, पैंतीस। तो भाई इसमें क्या क्या होता है, मिनिमम जो कट ऑफ हो था, अगर हम बात करें ये प्रीवियस ईयर का है, ठीक है, ये दो हज़ार उन्नीस का यहाँ पे मैं एक एग्जांपल सेट करके आपको दिखाया हूँ कि देखिए भाई जो जनरल कैटेगरी से जो था यहाँ पे मिनिमम कट ऑफ कितना रहता है, cut off score for provisional short listing और online main examination for online for general, sorry for general. तो तीस में से कितना लाना होता है मिनिमम, एट दशमलव पच्चीस, अगर आठ पॉइंट टू फाइव से या उससे ज़्यादा ले आते हैं इसमें आप क्वालिफाई कर जाते हैं। न्यूमेरिकल एबिलिटी में सेवन पॉइंट सेवन फाइव से एबव ले आते हैं, उससे कम में तो आपका कोई बात नहीं, यहाँ पे आप फेल कर जाओगे, मीन्स कि आप डिस्क्वालीफाई कर जाओगे यहाँ पे, लेकिन सेवन पॉइंट सेवन फाइव मिनिमम और मैक्सिमम आपको मैक्स लाना ही लाना है, ठीक है। वहीं रीजनिंग एबिलिटी की बात करें तो सेवन पॉइंट फाइव जीरो मीन्स कि ये मिनिमम कट ऑफ है, ठीक है, ये मिनिमम कट ऑफ है जिसमें कि हर सेक्शन में आपको ये क्लियर करना होगा, उसके बाद जितने मैक्सिमम स्कोर चाहिए आपको लाने होते हैं, ठीक है। तब बात ये होता है कि सिर्फ आपके यहाँ पे अगर आठ सात पंद्रह सात कितना हो गया बाईस, लगभग पच्चीस चौबीस पच्चीस सौ नंबर के आसपास में, तो इससे बात नहीं बनेगा, ये तो मिनिमम है, लेकिन मैक्सिमम आपको करना होगा। तो आइए यहाँ पे प्रीलिम्स एग्जाम के बारे में कुछ डिस्कस करते हैं कि प्रीवियस ईयर का जो था कट ऑफ जनरल कैटेगरी का कितना कितना गया था, इसके बारे में यहाँ पे डिस्कस करते हैं।
जैसे आंध्र प्रदेश का देखें 66.25 गया था, असम का 63, बिहार का 65, चंडीगढ़ का 71, ठीक है। वही बात करते हैं दिल्ली का, तो दिल्ली का 71.75 गया था, गोवा का 67, गुजरात का 27 सबसे कम, ठीक है, मिनिमम, हरियाणा का sixty eight point five zero, Himachal Pradesh का 62.25। वही बात करते हैं झारखंड का 73, कर्नाटका का जो है 53.25, सेकंड जो है यहाँ पे मिनिमम कह सकते हैं, ठीक है। केरला का बात करें तो 73.5, मध्य प्रदेश का 70, बात करें महाराष्ट्र, महाराष्ट्र का 61.50, ओडिशा का 71.50, पंजाब का 66.25, राजस्थान का 71.25। वही बात करते हैं तमिलनाडु का तो 57.75, तेलंगाना का 61 और उत्तर प्रदेश का 68.25। तो अभी मैंने बात किया था कि मिनिमम कट ऑफ, ठीक है, मिनिमम जो कट ऑफ था लगभग 24 के आसपास था, लेकिन यहाँ पे आपको मैक्सिमम करने होंगे, मैक्सिमम कितने करने होंगे यहाँ पे लगभग 70। अगर आप कुछ जैसे कि कुछ स्टेट जैसे कि यूपी कर ले, हरियाणा कर ले, दिल्ली कर ले, बिहार कर ले, एमपी कर ले, तो वहाँ पे लगभग आपको 70 लाने होंगे। कुछ स्टेट की हम बात करते हैं जहाँ पे आपको 50 से 60 में ही बात बन जाएगा, लेकिन कुछ स्टेट ऐसे हैं जहाँ पे 70 से 75 के आसपास में लाने होंगे। और ये जो 50-60 का जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं, जैसे तमिलनाडु हो गया, तेलंगाना हो गया, ठीक है, इन सब स्टेट में इन, इन, कुछ ऐसे स्टेट है जहाँ पे आपको कम कट में भी बात बन जाएगी, ठीक है। जैसा कि आपको यहाँ पे कट ऑफ में बताया गया, जैसे कि आपको तेलंगाना हो गया, तमिलनाडु हो गया, ठीक है। वही बात करते हैं आगे बढ़ के देखते हैं, जैसे कर्नाटका हो गया, ठीक है, गुजरात हो गया, तो इन सारे जो स्टेट हैं इसमें कम कट ऑफ में भी बात बन जाएगा। वही बात करते हैं उत्तराखंड का, तो उत्तराखंड का जो कट ऑफ गया था सिक्स सेवेंटी सिक्स, वेस्ट बंगाल का सेवेंटी पॉइंट सेवन फाइव गया था। तो ये रहा प्रीलिम्स का, ठीक है। प्रीलिम्स में आप फॉर्म अप्लाई करते हैं, प्रीलिम्स का एग्ज़ाम देते हैं, 100 मार्क्स का पेपर होता है जहाँ पे आप 70 करके आते हैं, फाइनल सिलेक्शन आप पाते हैं, ठीक है, 70 से 75 करके आते हैं और accuracy with accuracy hundred percent रहती है, आप फाइनल सिलेक्शन पाते हैं। अब है कि ठीक है, मैंने प्रीलिम्स क्लियर कर लिया, इसके बाद क्या, इसके बाद मेंस पेपर आपको देने होंगे। तो मेंस पेपर में क्या क्या होता है, आइए यहाँ पे मेंस पेपर के बारे में डिस्कस करते हैं। तो मेंस पेपर की अगर हम बात करें तो मेंस पेपर में क्या क्या है, चार सेक्शन इसमें भी, जैसे रीजनिंग एबिलिटी, कंप्यूटर एप्टीट्यूड 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स 60 मार्क्स के लिए, इंग्लिश लैंग्वेज 40 क्वेश्चन 40 मार्क्स के लिए, क्वांटिटिव, क्वांटिटिव एप्टीट्यूड जो है 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स के लिए, जनरल या फाइनेंशियल अवेयरनेस 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स के लिए। अब इसमें टाइमिंग अलग अलग, जैसे 45 मिनट आपको मिलेंगे reasoning ability and computer aptitude में, 35 मिनट मिलेंगे इंग्लिश लैंग्वेज में, 45 मिनट मिलेंगे क्वांटिटिव एप्टीट्यूड में और 35 मिनट मिलेंगे जनरल एंड फाइनेंशियल अवेयरनेस में, ठीक है। कुल यहाँ पे अगर बात करते हैं तो यहाँ पे 190 क्वेश्चन, ठीक है, 200 मार्क्स के लिए और 160 मिनट मिलते हैं, ठीक है। तो ये होगा मेंस का फॉर्मेट आपका। तो मेंस के बारे में जानने के बाद अब जानेंगे कि मेंस का जो है क्या जाता है मिनिमम कट ऑफ। तो देखिए मिनिमम कट ऑफ की अगर हम बात करें ठीक है, मिनिमम कट ऑफ कितना जाता है यह ध्यान दीजिएगा। तो जैसे देखिए यहाँ पे अगर बात करें general financial general and financial awareness की बात करें तो पचास में से टेन पॉइंट टू फाइव होने चाहिए मिनिमम कट ऑफ। वहीं जनरल इंग्लिश में साढ़े बारह मीन्स की बारह दशमलव पचास, रीजनिंग में सत्रह दशमलव पचहत्तर और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में साढ़े पंद्रह मीन्स की पंद्रह दशमलव पचास। तो ये दो हज़ार उन्नीस का यहाँ पे आपके साथ डाटा शेयर कर रहा हूँ, जो कि मेंस का जो है मिनिमम कट ऑफ कितना होता है। हालांकि यहाँ पे जो वेटेज बनेंगे टोटल स्कोर दो सौ में से बनेंगे, ठीक है, तो इस तरह से आपको लाने होंगे। तो दो सौ में से सिर्फ मिनिमम कट ऑफ क्लियर करने से नहीं होगा, आपको इसमें मिनिमम तो ये लाने ही लाने होंगे। जैसे कि आप कोई भी आप अगर स्कूल एकेडमिक का अगर आप रिजल्ट देखें तो क्या होता है, उसमें भी एक होता है मिनिमम, ठीक है। मिनिमम जैसे होता है कि आपको सौ में अगर तीस मार्क्स में पास मार्क है तो तीस तो कम से कम लाने हैं, मैक्सिमम तो आपको जाने ही जाने हैं, ठीक है। तीस से कम आते हैं तो वैसे डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। उसी तरह इसमें अगर दस दशमलव पच्चीस अगर जनरल अवेयरनेस में मान लीजिए इसमें आपने ले आया नाइन पॉइंट टू फाइव, बाकी सब में अच्छे अच्छे स्कोर, इसमें अगर आपके हैं जाके ट्वेंटी फाइव इसको इसमें स्कोर है, थर्टी इसमें स्कोर है, अगर मान लिया कि फोर्टी के आसपास में, तो ये तीन सेक्शन तो ठीक है, आपके तीन सेक्शन कवर है, लेकिन एक में कम हो गया आप डिस्क्वालीफाई कर जाएंगे, आप डिस्क्वालीफाई कर जाएंगे, ध्यान रखिएगा। इसलिए मिनिमम कट ऑफ हर सेक्शन में आपको ये क्लियर करने होंगे। इसके बाद आपको मैक्सिमम स्कोर करने हैं, जिससे कि आपका फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगा और फाइनल सिलेक्शन और बैंक अलॉटमेंट होंगे। गाइस तो आशा करते हैं कि ये वीडियो में आपको बहुत सारी चीज़ें जानकारी मिली होंगी। कुछ अगर डाउट होगा, ठीक है, अगर कोई डाउट हो तो ज़रूर पूछें, यहाँ पे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप हमसे पूछ सकते हैं, ठीक है। और इसके रिगार्डिंग बहुत सारे वीडियो आने वाले हैं कुछ समय के बाद, कुछ दिनों के बाद, तो आप लोग हमारे चैनल पे बने, नए जो जुड़ रहे हैं सब्सक्राइब कर लें और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दें। Thank you very much.